नमस्कार बच्चों, कक्षा 10वीं गणित सुपर टेस्ट क्रमांक 2 का संपूर्ण हल हम इस वीडियो में समझेंगे। प्रश्न क्रमांक 1, सही विकल्प चुनकर लिखिए। 96 एवं 404 का एचसीएफ होगा, सोचिए क्या होगा, 4। दूसरा प्रश्न है, यदि द्विघात बहुपद ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा का मान होगा, क्या होगा, सी बटे ए। तीसरा विकल्प लेते हैं, निम्न में से कौन सी ज्यामितीय आकृतियां सदैव समरूप होती हैं? सभी वर्ग, सभी वृत्त, सभी समबाहु त्रिभुज, उपरोक्त सभी। तो इसका उत्तर है उपरोक्त सभी। चौथा लेते हैं, मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं 0 0, एक्स 0, 0 वाई या एक्स वाई। तो इसका उत्तर है 0 0। यदि ए बी बराबर 10 सेंटीमीटर रेखाखंड को बिंदु सी तीन अनुपात दो में विभाजित करता है तो ए सी की माप क्या होगी? तो ए सी की माप होगी 6 सेंटीमीटर। अब लेते हैं विकल्प नंबर 6 है, आर त्रिज्या एवं आ ए केंद्रीय कोण वाले वृत्त के त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई का सूत्र है। तो इसका सही उत्तर है ए बटे तीन सौ साठ टू पाई आर. प्रश्न नंबर 2, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है, जब ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू हो तो समीकरण निकाय ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर शून्य तथा ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर शून्य के अनंततः अनेक हल होंगे। इस स्थिति में अनंततः अनेक हल होंगे। दूसरा प्रश्न है, द्विघात समीकरण एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर शून्य का विविक्त कर क्या होगा? बी वर्ग ऋण चार ए सी। विविक्त कर होता है बी वर्ग ऋण चार ए सी। किसी तीसरा है, किसी वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। खाली स्थान 4 है, यदि कोई रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है तो वह तीसरी भुजा के समांतर होती है। पांचवा है, शंकु के आयतन का सूत्र एक बटे तीन पाई आर वर्ग एच घन इकाई होता है। और छठवां है, केंद्रीय प्रवृत्ति के मापकों में एक आनुभाविक संबंध, क्या है संबंध? तीन माध्यक बराबर बहुलक धन दो माध्य। तीन माध्यक बराबर बहुलक धन दो माध्य है। प्रश्न तीन है, निम्नलिखित में सत्य असत्य लिखिए। पहला है, एपी का सार्वांतर धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य हो सकता है, बिल्कुल सत्य है यह। परिमेय संख्या चौंसठ बटे चार सौ पचपन का दशमलव प्रसार शांत है, यह बिल्कुल असत्य है, क्योंकि परिमेय संख्या चौंसठ बटे चार सौ पचपन को जब हम हर के गुणनखंड करेंगे तो दो एवं पाँच के अतिरिक्त भी गुणनखंड प्राप्त होंगे, अतः यह दशमलव प्रसार शांत नहीं है, अशांत आवर्ती है, इसलिए हम इसे असत्य कहेंगे। घात दो के किसी बहुपद के अधिक से अधिक दो शून्यक हो सकते हैं, यह बिल्कुल सत्य है। चौथा नंबर लेते हैं, समीकरण x धन दो वाई बराबर पाँच में यदि x बराबर एक तो y बराबर दो होगा। x बराबर एक और y बराबर दो यदि हम रखेंगे तो बराबर में पाँच आएगा, अर्थात यह सत्य है। एक पासे को फेंकने पर एक विषम अंक आने की प्रायिकता एक बटे दो होती है, यह भी सत्य है, क्योंकि विषम अंक होते हैं तीन और पासे को फेंकने पर कुल परिणाम होते हैं छः, तो तीन बटे छः अर्थात एक बटे दो, यह सत्य है। छठवां नंबर है, वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा खींचने के लिए केवल उस बिंदु से जाने वाली त्रिज्या खींचते हैं और उस बिंदु पर त्रिज्या की लंब रेखा खींचते हैं, यह भी सत्य है। अब हम पहुंचते हैं प्रश्न नंबर चार पर। स्तंभ अ से स्तंभ ब की हमें सही जोड़ी मिलाना है, तो सही जोड़ी बनाइए। इसमें सबसे पहले नंबर में है sine theta into cosec theta, तो इसके सामने वन अपॉन कॉस थीटा लिखा है, इसकी सही जोड़ी है डी नंबर में वन। फिर सेकंड नंबर पे है सेक सिक्सटी और इसकी सही जोड़ी है two. One minus sine square theta की सही जोड़ी है cos square theta. Sec square theta minus one की सही जोड़ी है टेन स्क्वायर थीटा और सेक थीटा की सही जोड़ी है एक बटे कॉस थीटा और टेन तीस अंश की सही जोड़ी है एक बटे करणी तीन। इस तरह से हम सही जोड़ी वाला ऑप्शन तैयार करते हैं। सबसे पहले स्तंभ अ लिखते हैं और उसके बाद हम सही उत्तर या सही जोड़ी लिख देते हैं। अब हम आते हैं प्रश्न नंबर पाँच पर। एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। एक द्विघात समीकरण ए एक्स वर्ग धन बी एक्स धन सी बराबर शून्य में कोई वास्तविक मूल नहीं होते यदि बी वर्ग less than four A C.
अर्थात है कि हम इसमें लिख सकते हैं बी वर्ग ऋण चार A C is less than zero या विविक्त कर का मान जीरो से कम हो। दूसरा प्रश्न है, किसी समांतर श्रेणी का nवां पद क्या होगा जिसका प्रथम पद ए एवं सर्वांतर डी है। तो चलिए हम ले लेते हैं nवां पद बराबर ए धन एन माइनस वन डी। अब हम लेते हैं नंबर तीन, आर त्रिज्या वाले वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र लिखिए। तो वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर वर्ग वर्ग इकाई, यह हो जाएगा वृत्त का क्षेत्रफल। नंबर चार है, दो गोलों के आयतनों का अनुपात चौंसठ अनुपात सत्ताईस है तो उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात सोलह अनुपात नौ होगा, क्योंकि four pi R one square upon four pi R two square. तो त्रिज्या जो कि हमारी चार अनुपात तीन या चार और तीन प्राप्त होगी, उसे हम जब आर स्क्वायर के रूप में लिखेंगे तो चार का वर्ग सोलह अनुपात तीन का वर्ग नौ प्राप्त होगा। अब हम लेते हैं एक दो तीन चार पाँच का समांतर माध्य क्या होगा। तो समांतर माध्य निकालने के लिए हम सबसे पहले आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या सूत्र का इस्तेमाल करें, करेंगे। तो यहाँ पर हमारे आंकड़ों का योग हो जाता है एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह, तो आंकड़ों का योग हो गया पंद्रह, और चूंकि उनकी संख्या है पाँच तो पंद्रह बटे पाँच, तो समांतर माध्य हमें प्राप्त हुआ तीन। इसी प्रकार अब छठवें नंबर का प्रश्न देखते हैं। दो खिलाड़ी संगीता और रेशमा टेनिस का एक मैच खेलती हैं। संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता शून्य दशमलव छः दो है, तो रेशमा के जीतने की क्या प्रायिकता है? तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, रेशमा द्वारा जीतने की प्रायिकता हमें निकालना है ना, क्योंकि दोनों के जीतने की प्रायिकताओं का योग तो एक है, तो एक में से हम संगीता द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता को घटा देंगे तो हमें अपने आप प्राप्त हो जाएगा रेशमा द्वारा मैच जीतने की प्रायिकता शून्य दशमलव तीन आठ है।